Good morning all your students. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं कि सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं हूं हरीश गंगवार और स्वागत करता हूं सभी का Excellence English Classes में। और मैं आज एक्सप्लेन करने वाला हूं एक बहुत ही interesting and important poem in ICSE class ninth, that is Television. And Television has been composed by one of the famous writers and poet Roald Dahl. तो उन्होंने पोएम में लिखा है कि television सेट चिल्ड्रन के लिए कितना डेंजरस हो सकता है, उनके लिए कितना हार्मफुल हो सकता है। ये एक लॉन्ग पोएम है तो इसमें टाइम भी थोड़ा ज़्यादा लगेगा। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, इसलिए बिना स्किप किए हुए, तभी आपको पूरी तरह से कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से ये मेरी रिक्वेस्ट है, please subscribe the channel, press the bell icon, जिससे आपको आगे आने वाले टाइम में वीडियोस मिलती रहेंगी, क्योंकि इस चैनल पे लगातार इम्पोर्टेंट वीडियोस अपलोड होती रहती हैं, चाहे वो लिटरेचर से हों या लैंग्वेज के किसी इम्पोर्टेंट टॉपिक से हों। जैसे बहुत सारे इम्पोर्टेंट टॉपिक्स होते हैं लैंग्वेज में, खासकर ट्रांसफॉर्मेशन जो एक टिफ-, अ, एक डिफ़िकल्ट टॉपिक है, उसको हम चलाते रहते हैं, वीडियोस उसमें अपलोड करते रहते हैं। तो इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत यूज़फुल रहेगा। चैनल को सब्सक्राइब करें। So let's start the explanation. The most important thing we have learned it so far as children are concerned is never, never, never let them near your television set. तो इसमें जो राइमिंग पैटर्न है वो हमारा है A A B B C C का, ठीक है, A A B B C C D D rhyming pattern है। क्यों? जैसे यहाँ पर लर्न लिखा हुआ है, learn, concern, let, set, install, all, और इसी तरह नीचे है बीन एंड स्क्रीन। तो ये हमारा A A B B C C D D rhyming pattern हो गया है। तो यहाँ पर पोएट बोलता है किससे? पेरेंट्स से। क्वेश्चन आ सकता है, ये जो पोएम में नरेटर है वो किससे बात कर रहा है? The narrator is the poet and he is addressing the parents of the children. Okay, तो वो क्या कहते हैं, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो हमने देखी है वो ये है कि अपने बच्चों को कभी भी television सेट के आगे मत बैठने दो। और better still just don't install the idiotic thing at all. या क्या होगा, बेहतर है, बेहतर ये होगा कि इस इडियोटिक थिंग को, इस बेवकूफ़ी वाली चीज़ को अपने घर में इंस्टॉल ही मत करो। उनका कहना ये है। In almost every house we have been, we have watched them gaping at the screen.
तो क्या कहते हैं, हर एक घर में हमने क्या देखा। अच्छा, यहाँ पर जो बीन लिखा हुआ है तो ये बीन बाई मिस्टेक होगा, यहाँ पर शायद सीन होगा लिखा हुआ, ठीक है, देखा। तो क्या कहते हैं, हर घर में हमने ये देखा है, हमने बच्चों को गैपिंग एट द स्क्रीन देखा है। गैपिंग मीन्स आंखें फाड़ फाड़ के देखना स्क्रीन की तरफ, कि क्या होता है बच्चे टीवी के आगे बैठ जाते हैं और आंखें फाड़ फाड़ के टीवी देखते रहते हैं। They loll and slop and lounge about and stare until their eyes pop out. और क्या कहते हैं, लॉल एंड स्लॉप यानी बैठे रहते हैं वो, लाउंज अबाउट मतलब आसपास में ही घूमते हैं, बैठे रहते हैं, लेटे रहते हैं, and stare until their eyes pop out. और क्या बोलते हैं कि तब तक देखते रहते हैं जब तक उनकी आंखें पॉप आउट नहीं होने लगती हैं, आगे निकलने नहीं लगती हैं। मतलब ऐसा लगता है कि टीवी देखते देखते उनकी आंखें बाहर निकल जाएंगी। इसके कहने का मतलब है कि उनकी आंखें जब तक सूज नहीं जाती हैं तब तक वो टीवी देखते रहते हैं। तो ये हाइपरबोल में बात कर रहे हैं पोएट, ठीक है। यहाँ पर पूछ लिया है कि लिटरेरी डिवाइस क्या है, what is the literary device used in this stanza. तो आप क्या बोलेंगे, इसमें वो हाइपरबोल की बात कर रहे हैं। हाइपरबोल जिसमें क्या होता है, पोएट या नरेटर किसी बात को बहुत ज़्यादा हद से ज़्यादा बड़ा चढ़ाकर बोलता है। वीडियो थोड़ी इसलिए लंबी होगी, मैं आपको सारा कॉन्सेप्ट क्लियर करता हुआ चलता हूँ हर चीज़ के बारे में। मैंने राइमिंग पैटर्न आपको बताया, लिटरेरी डिवाइस उसमें क्या-क्या है वो आप देख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ से अब चालू होगा। Last week in someone's place we saw a dozen eyeballs on the floor. क्या बोलते हैं कि लास्ट वीक हम किसी के घर में गए तो हमने क्या देखा कि दर्जनों आंखें फर्श पर पड़ी हुई थीं। दर्जनों आंखें फर्श पर पड़ी हुई थीं, तो इसका मतलब क्या है कि दर्जनों बच्चे फर्श पर बैठकर टीवी देख रहे थे। यहाँ पर आईबॉल्स, उनकी आंखें, ऐसा तो नहीं कि आंखें बिखरी पड़ी हों कंचों की तरह, बच्चे बैठे थे फर्श पर और वो टीवी देख रहे थे। They sit and stare and stare and sit until they are hypnotized by it. क्या बोलते हैं, वो बैठे रहते हैं, घूरते रहते हैं, बैठे रहते हैं, देखते रहते हैं, तब तक देखते रहते हैं जब तक वो टीवी से हिप्नोटाइज नहीं हो जाते। टीवी उनको हिप्नोटाइज कर लेता है। हिप्नोटाइज मतलब उनको अट्रैक्ट कर लेता है, अपने वश में कर लेता है कि बच्चे हिल नहीं पाते हैं। Until they are absolutely drunk with all that shocking ghastly junk. क्या बोलते हैं कि वो तब तक देखते रहते हैं जब तक उनकी जो एब्सोल्युटली ड्रंक नहीं हो जाते। एब्सोल्युटली ड्रंक का मतलब जैसे किसी ने शराब पी ली तो पूरी तरह क्या हो जाएगा, नशे में धुत हो जाएगा। तो वो बच्चे क्या ड्रिंक करते हैं, वो बच्चे, बच्चों के अंदर क्या चीज़ भर जाती है, वो जो शॉकिंग हेस्टली जंक है। यहाँ पर शॉकिंग हेस्टली जंक का मतलब क्या है, वो शॉकिंग चीज़ें जो टीवी चैनल दिखाते हैं, वो हॉरिफिक चीज़ें, वो मर्डर, खून खराबा और ऐसी बेकार चीज़ें जो दिखाई जाती हैं, अश्लीलता जो उसमें दिखाई जाती है, तो उन चीज़ों से उनका जो माइंड होता है एब्सोल्युटली ड्रंक हो जाता है। यानी रियलिटी से और रियलिटी से बहुत दूर होती हैं ये चीज़ें जो टीवी में दिखाते हैं। Oh yes we know it keeps them still, they don't climb out the window sill. अब ये पेरेंट्स से क्या बोलते हैं कि तुम उनको टीवी देखने देते हो, you make them free to watch the TV because there is a reason. And what is the reason? The reason is that when the children watch the TV they don't disturb the parents. यानी जब वो टीवी देखते हैं तो पेरेंट्स आराम से अपना काम करते हैं, बच्चे हिलते ही नहीं टीवी के आगे से। तो क्या बोलते हैं, oh yes we know it keeps them still, they don't climb out the window sill. क्या बोलते हैं, हम जानते हैं जब वो बच्चे टीवी देखते हैं तो वो स्टिल रहते हैं, स्टिल मीन्स शांत रहते हैं, और वो विंडो पर भी नहीं चढ़ते हैं, खिड़की दरवाज़ों को नहीं हिलाते हैं चढ़ के। They never fight or kick or punch, they leave you free to cook the lunch. और ना तो वो आपस में फाइट करते हैं, बच्चे आपस में फाइट करते हैं घर में, ना किक करते हैं ना पंच करते हैं कहीं पर। और जो मदर्स हैं वो आराम से किचन में जाके लंच पकाती हैं, क्योंकि बच्चा डिस्टर्ब करने वाला नहीं है, वो टीवी के सामने बैठा है एकदम चिपक के। And wash the dishes in the sink. और खाना पका सकती हैं, आराम से बर्तन भी धो सकती हैं, क्योंकि, क्योंकि बच्चे उनको डिस्टर्ब करने वाले नहीं हैं। बट वो आगे कहते हैं, एक बात सोचो, इतना सब कुछ तो तुम्हें लगता है आसान है, but did you ever stop to think, to wonder just exactly what this does to your beloved tot. क्या बोलते हैं, क्या तुमने कभी सोचा, क्या तुमने सोचने की कोशिश की कि हैरानी तुम्हें कभी हुई, exactly what this does to your beloved tot. Tot means boy, आपका चिल्ड्रन। कहते हैं कि आपके बच्चों के साथ ये टीवी क्या कर रहा है, कभी इस, इस बारे में आपने सोचा? इस टीवी की वजह से आपके बच्चों के माइंड में क्या चीज़ आ रही है, कभी सोचा?
अब ये बताते हैं पोएट क्या-क्या चीज़ें होती हैं। It rots the sense in the head, it kills imagination dead. यानी जो सेंस होती है, सेंस मतलब जो सोचने समझने की शक्ति होती है, थिंकिंग पावर, वो उसको रॉट कर देता है Television. यानी रॉट का मतलब सड़ा देता है, डिस्ट्रॉय कर देता है। इट किल्स इमेजिनेशन डेड। और बच्चे की जो इमेजिनेशन पावर होती है, इमेजिन करने की चीज़, वो भी ख़त्म हो जाती है, क्योंकि टीवी में ऐसी चीज़ें दिखाते हैं, अजीबो गरीब तरह की चीज़ें जो होती नहीं रियलिटी में, ठीक है। It clogs and clutters up the mind, it makes a child so dull and blind. क्या कहते हैं? क्लॉग्स एंड क्लटर्स, क्लॉग का मतलब होता है बंद कर देना, माइंड को बंद कर देता है। क्लटर्स मतलब चीज़ें जो हैं माइंड में वो उथल पुथल मचाती हैं। क्लटर का मतलब हम किसी सामान को ऐसे ही फेंक देते हैं, उसे सेटअप करके नहीं रखते हैं। सपोज करो अलमीरा में बुक्स को बहुत अच्छे से सजा के रखा है, कोई आया उसने बुक्स को क्लटर कर दिया, इधर उधर बिखरा दिया पूरे रूम में। तो मतलब जो भी चीज़ें होती हैं बच्चे के माइंड में सेटअप तरीके से नहीं रहती हैं, वो क्लटर हो जाती हैं, माइंड क्लॉग हो जाता है, सोचने की शक्ति गायब हो जाती है। It makes a child so dull and blind. और बच्चा कैसा हो जाता है? Dull and blind. डल मतलब वो काम नहीं करना चाहता, एकदम इनएक्टिव हो जाता है, सोचने समझने की शक्ति चली जाती है। एंड ब्लाइंड भी हो जाता है। ब्लाइंड होने का मतलब ये है वो चीज़ों को सही से देख नहीं पाता है, समझ नहीं पाता है। दूसरा मतलब ये है कि जल्दी ही बच्चे की आंखों पर चश्मा चढ़ जाता है। वो चश्मा इसी वजह से जल्दी चढ़ता है, ज़्यादा टीवी देखने की वजह से, ज़्यादा फ़ोन देखने की वजह से। आगे वो क्या बताते हैं, he can no longer understand a fantasy of fairy land. यानी उसकी समझ से बाहर हो जाएंगी ये चीज़ें, ना वो किसी फैंटेसी को समझ पाएगा, ना किसी फेरी लैंड को समझ पाएगा। फैंटेसी का मतलब जो पहले फैंटास्टिक स्टोरीज होती थी, राजकुमारी वाली, परियों वाली कहानियाँ, ठीक है, एनिमल्स वाली कहानियाँ, फेरी लैंड वाली, तो वो सारी चीज़ें उसके माइंड में एडजस्ट नहीं हो पाएंगी। And further the poet says what destruction does the television make in the mind of a child. तो बोलते हैं his brain becomes as soft as cheese. Cheese आपने देखा होगा कितना सॉफ्ट होता है, खाया होगा, बहुत अच्छा लगता है। तो क्या कहते हैं, उसका जो ब्रेन है बहुत सॉफ्ट हो जाता है। His powers of thinking rust and freeze. उसकी जो थिंकिंग पावर होती है रस्ट हो जाती है, जंक लग जाता है, फ्रीज यानी जम जाता है, यानी जो उसकी थिंकिंग पावर है वो काम नहीं करती है, वो थिंकिंग पावर ख़त्म हो जाती है। He can not think, he only sees. वो सोच, सोच समझ नहीं पाएगा, सिर्फ देखता रहेगा, टीवी देखता रहेगा, चीज़ों को देखता रहेगा, बट उसकी थिंकिंग पावर ख़त्म हो जाएगी।
तो पोएट बच पोएट पेरेंट्स से कहता है all right you'll cry, all right you'll say, यानी तुम कहोगे ठीक है ठीक है सब ठीक है बढ़िया है कोई बात नहीं है। तो पोएट क्या बोलता है, but if we take the set away what shall we do to entertain our darling children. Parents क्या बोलते हैं, ऑल राइट तुम ठीक हो, तुम्हारी बात सही है, बट अगर हम टीवी सेट बच्चों के आगे से ले जाएं तो बच्चों को एंटरटेन कैसे करें, उनका मनोरंजन कैसे होगा। प्लीज़ एक्सप्लेन, इसको एक्सप्लेन करें। ये पेरेंट्स की तरफ से जवाब आता है। तो पोएट क्या बोलता है, will answer this by asking you what use the darling ones to do, how used they keep themselves contented before this monster was invented. कहते हैं चलो ठीक है, ये बताओ कि हम आपसे ये सवाल पूछते हैं कि जो हमारे डार्लिंग बच्चे थे, हमारे प्यारे बच्चे पहले कैसे रहा करते थे, अपने आप को कैसे कंटेंटेड मतलब हैप्पी रखते थे जब टीवी इन्वेंट नहीं हुआ था। टीवी को उन्होंने मॉन्स्टर बोला, राक्षस दानव। बोलते हैं ये बताओ जब टीवी नहीं था उस ज़माने में बच्चे अपने आप को कैसे एंटरटेन करते थे। तो वो बताते हैं कैसे एंटरटेन करते थे। Have you forgotten, don't you know. कहते हैं पेरेंट्स से ये बताओ, अच्छा पेरेंट्स तुम भूल गए वो बातें, क्या तुम्हें कुछ याद नहीं कि बेस, पहले बच्चे कैसे एंटरटेन करते थे। Will say it very loud and slow. कहते हैं हम इसको लाउड एंड स्लो तरीके से बोलते हैं, मतलब ज़ोर से और धीरे से भी समझा के बोलते हैं। They used to read, they had read, they would read and read and read and read and then proceed to read some more. Great Scott Gadzooks. क्या बोलते हैं कि वो क्या करते, वो पढ़ा करते थे, सिर्फ पढ़ा करते थे, पढ़ा करते थे, और जब पढ़ लेते थे तो और प्रोसीड करते थे आगे और पढ़ने के लिए। आधी बुक्स पढ़ ली तो आधी आगे पढ़ने के लिए और आगे बढ़ जाते थे। Great Scott Gadzooks, great Scott Gadzooks मतलब जो ग्रेट स्कॉलर्स हैं। तो यहाँ पर बुक्स के बारे में एम्फेसाइज करने के लिए गैटजूक्स वर्ड इन्होंने बोला है। One half their lives was reading books, the nursery shelves held books galore, books cluttered up the nursery floor. क्या बोलते हैं, जो बच्चे थे उनकी आधी ज़िंदगी कैसे गुजरती थी, किताबें पढ़ पढ़ के। नर्सरी शेल्व्स यानी <clears throat> उनके अलमारी में बहुत सारी बुक्सों का गैलोर यानी स्टोर रहता था, और जो किताबें थीं बच्चों के पूरे नर्सरी फ्लोर पे फैली रहती थीं, यानी उनके कमरे में फैली रहती थीं पढ़ने के लिए। And in the bedroom by the bed more books were waiting to be read. और जब वो पढ़ लेते थे तो जो बेड पर सोते थे उस टाइम पे अगर उनका एंटरटेन करना होता था तो वो बेड पर रखी हुई किताबें भी पढ़ते थे।
Such wondrous fine fantastic tales of dragons, gypsies, queens and whales, and treasure isles and distant shores where smugglers rode with muffled oar, and pirates wearing purple pants and sailing ships and elephants. क्या बोलते हैं? उन बुक्स में कौन सी स्टोरीज होती थी? फंटास्टिक टेल्स यानी फंटास्टिक कहानियाँ, वंडर्स कहानियाँ, फाइन स्टोरीज। किसकी? ड्रैगन्स की, जिप्सीज, जिप्सीज मतलब जायंट, राक्षसों की कहानियाँ, क्वींस की, रानियों की, व्हेल्स मछलियों की, ट्रेजर आइल्स यानी खजानों वाले आइलैंड की कहानियाँ, जैसे अली बाबा चालीस चोर, and distant shores with smugglers rode with muffled oars यानी दूर दूर समुद्रों की कहानियाँ जहाँ पर जो स्मगलर्स होते थे रो करते थे। रोड विद मफल्ड ओर्स का मतलब है बोट को रो करते थे, बोट को चलाते थे। मफल्ड ओर्स का मतलब जो चप्पू होते हैं नाव में चलाने वाले, ठीक है। जिस तरह से ये बोट होती है और बोट में इस तरह से चप्पू होता है चलाने का, यहाँ पर एक कड़ा होता है फंसा हुआ और यहाँ पर आदमी पकड़ के चलाता है पानी को पुश करने के लिए, जिससे बोट आगे चलती रहे। And pirates wearing purple pants and sailing ships and elephants. और पायरेट्स थे वो पर्पल पैंट्स पहन के आते थे डकैती करने के लिए, बोट में चढ़ जाते थे। Pirates of the Caribbean Sea देखा होगा बहुत से बच्चों ने, मालूम होगा। भारत मूवी में, सलमान की भारत मूवी में पायरेट दिखाए गए हैं, बट उनको वो क्या करता है, मना लेता है किसी तरह से बातों में फंसा के। And cannibals crouching round the pot stirring away at something hot. और क्या बोलते हैं, कैनिबल्स होते थे। Cannibals means who eat human flesh, जो इंसान का मांस खाते थे, इंसानों को खाते थे, वो कैनिबल्स, नरभक्षी। तो क्या कहते हैं, क्राउचिंग राउंड द पॉट यानी वो पॉट के आसपास घूमते थे, उसमें कोई चीज़ पकाते थे, मतलब किसी इंसान का मांस। Stirring away at something hot, it smells so good, what cat in can it be. तो कहते हैं बुक, बुक्स में ये बताया जाता था कि बहुत ही अच्छी स्मेल आ रही थी उस मटके से उनके जिसमें खाना पक रहा था। तो क्या हो सकता है? गुड ग्रेशियस इट्स पेनेलोप। तो उन्होंने जो क्या जवाब दिया, इसमें पेनेलोप पक रही है। पेनेलोप मतलब एक बहुत फेमस क्वीन थी, बहुत फेमस रानी थी, उसके बारे में बताया गया है। नेक्स्ट, अब वो बताते हैं कौन सी बुक्स होती थी उनके पास। The younger ones had Beatrix Potter with Mister Toad the dirty rotter. क्या बोलते हैं, जो छोटे बच्चे होते थे उनकी कहानियाँ होती थी बीट्रिक्स पॉटर की लिखी हुई। अच्छा, बीट्रिक्स पॉटर ये बहुत ही फेमस पोएट थे, उस ट-, उस टाइम के राइटर थे। पीटर रैबिट जो एक मूवी है, पीटर रैबिट, ठीक है, पीटर रैबिट शायद आपने देखी हो और नहीं देखी है तो देख ही लेंगे, अच्छी है, जिसमें रैबिट्स की कहानी है।
उसमें बी है और मैग्रेगर है। तो पीटर रैबिट की कहानी बीट्रिक्स पॉटर ने ही लिखी है, बहुत इंटरेस्टिंग मूवी है। With Mister Toad the dirty daughter, तो उनके कैरेक्टर्स थे मूवी में, Mister Toad and squirrel Nutkin, squirrel थी नटकिन नाम की, पिगलिंग ब्लैंड था, एक पिग था, and Mister Tiggy Winkle and just how the camel got his hump. यानी इतने सारे उनकी कहानियों के कैरेक्टर्स थे। किसकी कहानियों के? बीट्रिक्स पॉटर की कहानियाँ, ठीक है। बीट्रिक्स पॉटर आप सर्च करके एक बार देख लेंगे कौन थे बीट्रिक्स पॉटर और उनकी कहानियों में क्या क्या होता था। Just how the camel got his hump and how the monkey lost his rump, यानी जो ऊँट का हम्प है, जो कुबड़, वो कैसे आया, उसको कैसे मिला, ये कहानियों में बताया गया। और जो मंकी की रंप है, मतलब उसकी जो पीछे की पूंछ है, दुम, वो कैसे गायब हुई। And Mister Toad and bless my soul there is Mister Rat and Mister Mole. क्या बोलते हैं उनके ये कैरेक्टर्स थे, मिस्टर टोड थे, मिस्टर रैट थे, मिस्टर मोल थी। Oh books what books they used to know those children living long ago. क्या बोलते हैं, वो किताबें भी क्या किताबें थीं जो उस टाइम पे बच्चे जानते थे, उन किताबों के बारे में जो वो पढ़ते थे। इनके कैरेक्टर्स को सुन के ही आपको लगता होगा कि कितनी इंटरेस्टिंग कहानियाँ रही होंगी। और जो चीज़ आप मूवी में देखेंगे, जो आप टीवी पे देखेंगे, उसके बजाय अगर आप उसको पढ़ेंगे तो पढ़ने में वो इंटरेस्ट होता है जो देखने में नहीं होता है। नेक्स्ट क्या होता है, so please oh please we beg we pray go throw your TV set away. क्या बोलते हैं, इसलिए मेरी एक ही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि अपने टीवी सेट को दूर फेंक दो, यानी अपने घर से हटा दो। And in its place you can install a lovely book shelf on the wall. और क्या कहते हैं, इसकी जगह पर, टीवी की जगह पर आप लवली बुक शेल्फ लगाओ, यानी बुक्स लगा दो अलमारी में, दीवार पर सजा दो। Then fill the shelves with lots of books ignoring all the dirty looks. यानी और जो शेल्फ्स के उसमें दराजे हैं, उसमें स्लैब्स लगे हुए हैं, उसमें किताबें सजा दो। और जो डर्टी लुक्स हैं बच्चों के, बच्चे तुमको एंग्री होकर देखेंगे, डर्टी लुक्स देंगे तुमको, गुर्राएंगे तुम्हारी तरफ, उन सबको इग्नोर कर दो। The screams and yells, the bites and kicks and children hitting you with sticks. TV set जब घर से हटा दोगे तो बच्चे क्या करेंगे, चीखेंगे, चिल्लाएंगे, काटने को दौड़ेंगे, किक करेंगे, किक करने की कोशिश करेंगे। बच्चे भी बड़े बड़े बदतमीज़ पड़े हैं, ठीक है। And children hitting you with sticks, यानी बच्चे हैं वो स्टिक से भी पीटने की कोशिश करेंगे कि टीवी क्यों हटा दिया यहाँ से। Fear not because we promise you that in about a week or two of having nothing else to do, they'll now begin to feel the need of having something to read. क्या बोलते हैं, चलो ठीक है, वो इतना सब कुछ करेंगे, चीखेंगे, चिल्लाएंगे, पीटने की कोशिश करेंगे, कहते हैं हम प्रॉमिस करते हैं एक या दो हफ्ते में सब कुछ ठीक हो जाएगा। जब उनके पास करने के लिए कुछ नहीं रहेगा तो वे उनको ज़रूरत पड़ेगी कुछ ना कुछ पढ़ने की। टीवी बंद कर दोगे मोबाइल पे लग जाएंगे, ठीक है। आज के दौर में तो ऐसा है, मोबाइल नहीं दोगे तो लड़ाई हो जाएगी इसी बात पे, खाना नहीं खाऊंगा, दूध नहीं पीऊँगा, कुछ लोग बाहर घूमने चले जाएंगे, ठीक है। तो आज का तो मामला बड़ा गड़बड़ है, किताबें कोई नहीं पढ़ेगा फिर भी। Next, and once they start, oh boy, oh boy, you watch the slowly growing joy that fills their hearts. They'll grow so keen, they'll wonder what they had ever seen in that ridiculous machine, that nauseating, foul, unclean. यानी क्या कहते हैं, एक बार जब उन्होंने पढ़ना स्टार्ट कर दिया तो आप भी कहोगे ओ बॉय ओ बॉय, और आप देखोगे कि उनके अंदर कौन सा जॉय ग्रो हो रहा है, कौन सी खुशी उन्हें मिल रही है किताबें पढ़ने से, और वो खुशी उनके दिलों के अंदर समा रही है। और वो इतने कीन हो जाएंगे, कीन मतलब क्यूरियस हो जाएंगे किताबें पढ़ने के लिए, और ये हैरान होंगे, वंडर करेंगे कि उन्होंने क्या देखा था इन दैट रेडिकुलस मशीन, उस टीवी में उन्होंने क्या देखा था कि टीवी में इतनी बेकार चीज़ें हमने देखी, अब किताबों में अच्छी चीज़ें मिल रही हैं। That nauseating, foul unclean, repulsive television screen. Nauseating मतलब डिस्गस्टिंग, ठीक है। रिपल्सिव का और नॉसिएटिंग का मीन एक ही है, कभी-कभी दो तीन वर्ड यूज़ कर देते हैं एक ही के लिए, मतलब डिस्गस्टिंग, हैट्रेडफुल, घृणित, बेकार, फाउल एंड क्लीन, गंदी चीज़ें, television स्क्रीन क्या कहते हैं कि तब बच्चे कहेंगे उस गंदी टीवी में हमने क्या-क्या देखा और वो नहीं देखना चाहिए था। And later each and every kid will love you more for what you did. और क्या बोलते हैं, जब वो बच्चे बड़े हो जाएंगे और किताबों को पढ़ने लगेंगे, टीवी को भूल जाएंगे, तो उन बच्चों को समझ में आएगा और वो आपको प्यार करने लगेंगे। किस लिए कि आपने उनका फ्यूचर ठीक करने के लिए बहुत कुछ किया, टीवी को हटा दिया और बुक्स को घर ले आए। तो ये पोएम हमारी कंप्लीट हो चुकी है। जब ये पोएम लिखी गई थी उस टाइम पे ये सूटेबल हो सकती थी, बट आज के दौर में, अ, ये सूटेबल नहीं है, बिकॉज टीवी सेट से बिल्कुल बच्चों को अलग करना तो ठीक नहीं है, बिकॉज टीवी पे एजुकेशनल प्रोग्राम्स भी आते हैं, न्यूज़ भी आता है, तो वो सारी चीज़ें कहीं ना कहीं यूज़फुल है। तो बिल्कुल टीवी को हटा देना सही नहीं है। इन्होंने ठीक कहा है Roald Dahl ने, बट इतना एक्सट्रीमिस्ट नहीं होना है। आई होप आपको बहुत अच्छा लगी, बहुत अच्छी लगी होगी पोएम, और कमेंट करिए, लाइक करिए वीडियो को, शेयर करिए फ्रेंड्स के साथ। फिर मिलते हैं।